किसान भाइयों, पिछले साल कपास में, नरमा में Gulabi Sundi का बहुत ज़्यादा मात्रा में अटैक हुआ, जिसकी वजह से किसानों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ। बहुत से एरिया में Gulabi Sundi की वजह से कपास, नरमा बुरी तरह से तबाह हो गया, ख़राब हो गया था, जिसकी वजह से उत्पादन बहुत ही कम बैठा, पैदावार काफ़ी कम हुई। और इस बार भी काफ़ी जगह पर, कई इलाकों में, कई क्षेत्रों में Gulabi Sundi का प्रकोप देखने को मिल रहा है। तो हम Gulabi Sundi को कैसे कंट्रोल करें, इसकी रोकथाम कैसे करें, इसके बारे में आज के इस वीडियो में बात करेंगे। और इसके साथ ही Gulabi Sundi को नियंत्रित करने के लिए, इसको कंट्रोल करने के लिए प्रयोग किए जाने वाले सात प्रकार के कीटनाशकों के बारे में, स्प्रे के बारे में आपको जानकारी देंगे। लेकिन आपको एक बात ध्यान रखनी चाहिए कि Gulabi Sundi के ऊपर 100 प्रतिशत कंट्रोल नहीं किया जा सकता। इसकी शुरुआती अवस्था में रोकथाम की जा सकती है, इससे होने वाले नुकसान को कम किया जा सकता है, लेकिन इसके ऊपर पूरी तरह से कंट्रोल नहीं किया जा सकता स्प्रे के द्वारा भी, कीटनाशकों के द्वारा भी। तो ये बात आप ध्यान रखें। शुरुआती अवस्था में जब फसल के ऊपर जो इसकी फिड़कलियां हैं, जो इसके जो किट हैं वो मंडराते रहते हैं, तो वो अंडे जब देते हैं तो उनके अंडों को नष्ट किया जा सकता है। उसके बाद में जब उसमें से Gulabi Sundi निकल जाती है और वो यदि आपकी कपास के टिंडे में चली जाती है, पत्तियों के नीचे चली जाती है, फूल में चली जाती है, तो फूल की अवस्था तक तो उसको कंट्रोल किया जा सकता है, उसको मारा जा सकता है स्प्रे के द्वारा। लेकिन यदि वो आपकी जो कपास का फल है, बोल है, टिंडा है, उसमें यदि वो चली जाती है तो उसको स्प्रे के द्वारा भी नहीं मारा जा सकता। तो इस बात का आप ध्यान रखें। शुरुआती अवस्था में जब आप कोई भी अपनी फसल में स्प्रे करते हैं, वो चाहे हरे तेले की हो, चाहे थ्रिप्स की हो, चाहे वाइट फ्लाई की हो, चाहे एनपीके का स्प्रे करते हैं, तो आप स्प्रे में नीम का तेल ज़रूर मिलाकर प्रयोग करें। नीम के तेल से आपकी फसल के पत्ते हैं वो खारे हो जाते हैं, जिससे उसके ऊपर जो जो Gulabi Sundi के जो कीट होते हैं, जो फिड़कले होते हैं, वो नहीं बैठते और अंडे नहीं देते, तो आपका काफ़ी हद तक बचाव हो जाता है। तो ये चीज़ काफ़ी कारगर पाई गई है। नीम का तेल आप ज़रूर मिलाएं, चाहे आप कोई भी स्प्रे करें, ये इसमें बेहद कारगर है। Gulabi Sundi के लिए कीटनाशकों की यदि हम बात करें तो Profenafos 50 प्रतिशत इसी फॉर्मुलेशन में आता है। ये सिजेंटा कंपनी का कुराकोरन के नाम से आता है और दूसरी कंपनियों का अलग अलग नाम से आता है, तो आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, जो भी आपको सस्ता पड़ता हो, किसी भी अच्छी कंपनी का आप ले सकते हैं। इसको 50 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे करना रहता है। इसके बाद में emamectin benzoate आता है पाँच प्रतिशत एस जी फॉर्मुलेशन में, ये भी काफ़ी अच्छी दवा है और ये सुंडी के साथ साथ इल्ली के साथ साथ थ्रिप्स के ऊपर भी काफ़ी अच्छा नियंत्रण देती है, जो कि सिजेंटा कंपनी की proclaim के नाम से आती है और भी अलग अलग कंपनियों की आती है।
इसकी डोज रहती है 100 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से या फिर एक ग्राम प्रति एक लीटर पानी की मात्रा के साथ में आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। इसके बाद में आती है Flubendiamide, ये बायर कंपनी की फेम के नाम से आती है, काफ़ी पॉपुलर है। इसके अलावा और कंपनियों की भी आपको मिल जाएगी। ये 40 एम प्रति एकड़ के हिसाब से डलती है इसकी डोज। इसके बाद में आती है Fenpropathrin 10 प्रतिशत इसी फॉर्मुलेशन में, और ये सुमिटोमो कंपनी की danitol के नाम से आती है, शायद आप जानते होंगे, काफ़ी फेमस ये कीटनाशक है। तो ये 300 ml प्रति एकड़ के हिसाब से डालनी रहती है इसकी डोज। इसके बाद में डेल्टा मैथ्रिन है जो कि 2.8 प्रतिशत इसी फॉर्मुलेशन में आती है, बायर की डिसीज के नाम से आती है और इसकी डोज रहती है 160 ml प्रति एकड़ के हिसाब से। इससे अगली जो है ये Cypermethrin 10 प्रतिशत इसी फॉर्मुलेशन में आती है। ज़्यादातर किसान भाई इसका प्रयोग करते हैं इल्ली मारने के लिए, सबसे फेमस ये टेक्निकल है साइपरमेथ्रिन। और जिन कीटनाशकों के नाम के आगे ईथ्रिन लगा रहता है, जैसे कि साइपरमेथ्रिन है, डेल, डेल्टामेथ्रिन है, Fenpropathrin है, इनके आगे जो ईथ्रिन है ये सभी इल्ली मारने के लिए ही दवाइयाँ होती हैं, लगभग इल्ली मारने के लिए इनका यूज किया जाता है। इसके बाद में Ethion 50 प्रतिशत इसी फॉर्मुलेशन में आती है, पीआई कंपनी की फोसमाइट के नाम से आती है, और भी कंपनियों की आपको अलग अलग नाम से ये भी मिल जाएगी। तो इसकी डोज रहेगी 800 ml प्रति एकड़ के हिसाब से। तो इस प्रकार से इन कीटनाशकों के द्वारा आप अपनी फसल को Gulabi Sundi से काफ़ी हद तक सुरक्षा दे सकते हैं, बचा सकते हैं, Gulabi Sundi के द्वारा होने वाले नुकसान से बचा सकते हैं, यदि आप इनका उपयोग शुरुआती अवस्था में ही करते हैं तो, क्योंकि बाद में Gulabi Sundi के ऊपर नियंत्रण करना बहुत ही मुश्किल काम होता है, इसके ऊपर नियंत्रण बाद में नहीं किया जा सकता। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में बताएं, इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। इसी प्रकार की खेती बाड़ी की जानकारी के लिए आप Dear Kisan यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।